पंद्रासो प्री लोड़ेट गानो वाला कीपड फोन, हम माकेदार साउंड के साथ, कारवा मोबाइल सियाटल का कल्चर बहुत ही रिच है, और इसके पीछे बहुत सारे कॉंटिबूशन है, इसके अलावा सियाटल के कल्चर में कॉंटिबूशन है, अन्य लोगों का जैसे की अफ्रिकन अमेरिकन्स, एजिन्स, एन लाटीनो पीपल, जो इस शहर की बूमिंग एकॉनमी की तरफ आकर्शित हो गए थे, सियाटल इनोवेशन का घर है, जहां बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, उनके हैड ओफिसे हैं, अमेरिका की वन अफ फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटीज में से एक, दुनिया भर के इमिगरिंट्स को अट्राक्ट करने वाला ये शहर सियाटल है, अगर सारी vivid variety of hotels आपको वहां मिलेगी, homestays वहां मिलेंगे, lodging के options इतने diverse हैं, कि आपको यहां historic accommodations से लेकर elegant accommodations, हर तरह की accommodation मिलेगी, वैसे हर शहर की एक खासियत होती है, उसी तरह सियाटल की भी कुछ चीजों की खासियत है, जैसे कि यहां की coffee, अगर आपको नहीं पता तो बता जो दुनिया भर में बहुत ज्यादा famous है, सची बात तो यह है कि सियाटल में coffee houses की shortage नहीं है, यहां लोगों को in general coffee पीना बहुत अच्छा लगता है, जब भी आप सियाटल आएं कुछ amazing coffee try करने के लिए ready हो जाईए, इसके अलावा सियाटल बहुत सारी चीजों के लिए famous है, शायद आपको बता होगा कि सियाटल अपनी बारिश की वज़े से भी जाना जाता है, अच्छली यहां पर इतनी बरसात होती है, लेकिन फिर भी यहां का weather हमेशा अच्छा ही रहता है, सियाटल आते समय थोड़ा unexpected rains आप जरूर expect करें, आप लोगों में से बहुत लोगों को यह नहीं पता हो शायद कि सियाटल अपने वहां हुए गए music के लिए बहुत famous है, एक बहुत popular music fest जो यहां पे होता है, जुसका नाम है grunge, बहुत साहे लोग सियाटल आते हैं, heavy guitar riff सुनने के लिए, बड़े grunge concerts अटिन करने के लिए, in fact, बहुत सारे grunge bands जो popular हुए 1990s के दौ सियाटल में शूट की गई थी, देश की कुछ top fortune 500 companies यहां सियाटल में ही located हैं, कुछ बड़ी companies, private companies, जैसे की coffee chains हैं, कुछ online shopping companies हैं, जिनको हम अकसर use करते हैं, अकसर वहां coffee पीने जाते हैं, वो भी सियाटल में located है, सियाटल में घुमने फिरने के लिए ज्यादा tension लेने के आ World Fair के दौरान बिल्ट किया गया था, जो एक 74 एकर का campus है, यहां सियाटल सेंटर में आप Space Needle Pacific Science Center, Museum of Pop Culture, Chihuly Garden and Glass, सियाटल मोनोरिल घुमने डेफिनिटली जाएं, बिलीव में, यूर नाट गई तो रिग्रेट इवन परसेंट, नेक्स अप इस Olympic Structure Park, यह एक world class sculpture है, यहां आप बेफिक्र होके, यहां पर सियाटल की खुबसूरती निहार सकते हैं, और हारबर देख सकते हैं, यहां का outdoor sculpture garden, कम से कम 9 acres of seaside bluff, जो के north downtown जाती है, वहां तक spread होता है, यह एक industrial backwater से transform होके, एक artwork में transform किया गया है, जहां Alexander Calder's का artwork रखा गया है, Seattle Art Museum, यह जगह मेरे ख्याल से एक perfect जगह है, specially जिस दिन मौसम खराब हो, बाहर बारिश हो रही हो, उस दिन आप अगर इस art gallery में घुश जाए, तो मैं बता रहा हूँ, आप उन masterpieces का मज़ा ले सकते हैं, आपको European Masters की painting से लेकर Asian artwork, to native American carvings और contemporary sculpture, यह सब यहां देखने मिलता है Chinatown International District, Seattle का Chinatown इस शहर जैसा ही पुराना है, 1880s में यह emerge हुआ था, और आज यह International District के नाम से यहां जाना जाता है, in fact यह Chinese, Japanese, Vietnamese, Filipino और बाकी immigrants का एक cultural hub बन गया है, वैसे जब हम Seattle के बारे में बात कर रहे हैं, तो खाने की भी बात कर लेते हैं, मैं बता हूँ, बहुत सारे restaurant आपको यहां मिलेंगे खाने पीने के लिए, बहुत सारे खाने पीने की डिश आपको मिलेगी, लेकिन आप अगर Seattle पहुचे हैं, you have to try the seafood, यहां इस शहर में आपको seafood बहुत टेस्टी मिलेगा, you know, if you love fishes, if you love to eat octopus, then believe me, this is the place for you, अगर आप चाहें तो यहां दॉक्स में जाकर directly fishermen से भी fish खरीद सकते हैं, आपको यहां के restaurant में जाकर fish खाने का मज़ा लेना है तो वो भी कर सकते हैं, यहां पे आपको best oysters का मज़ा मिलेगा, crabs, sushi, यह सब यहां खाने में मज़ा आता है, in fact I would suggest यहां की salmon जरूर आपको try करनी चाहिए, Seattle में वैसे जो most ordered dish है, that's called four, जो कि एक यहां Seattle में किसी भी hot dog stand वाले के ओपर अगर आपकी नजर जाएं, do try that, क्योंकि वहां पर cream hot dog बहुत popular है, so you have to try that, अचे एक बात बिदाए, आपको chocolates कैसी लगती है, like मुझे chocolates बहुत जादा पसन है, homemade chocolates तो are my favorite, one of my favorite chocolates उटी में मिलती है इंडिया में, लेकिन अगर विदेश की बात करूँ, तो Seattle वो जगा है, जहां पे homemade chocolates amazing होती है, यहां France chocolates एक ऐसा brand है, जो 1982 में पाया गया था, and it has become one of the best chocolate brands of United States, वैसे में आपको यह बता दूँ कि इस state में, अकेले ही more than 900 wineries है, in fact, Washington is the second largest producer of premium wine for the United States, Seattle में भी बहुत चारी urban wineries है, जहां पे आप wine tasting कर सकते हैं, उसका मज़ा ले सकते हैं, किसी भी नहीं जगा जो कि अगर shopping करना चाहते हैं, तो फिर Seattle में कुछ ऐसी unique shops हैं, जो आपको बहुत amazing लगने वाली हैं, अगर आपको कोई भी unique चीज़ें खरीद नहीं हैं, तो Seattle में इन दुकानों पे definitely जाए, Flora & Henry, Baby & Company, Archie McPhee, Georgetown Trailer, Park Mall, Urban Surf and Mokshah, Seattle ए के आप Seattle अपनी vacation list में कब शामिल करने वाले हो, अंतिल नेक्स ताम, इस अभीमान युकाक, कीप स्माइलिंग, और कीप ट्रावलिंग, यादों की बारात निकली है, आज दिल के द्वारे, दिल के द्वारे सपनों की शहनाई बीते दिनों को खुकारे, दिल के द्वारे, ओ छेडों तराने मिलन के, प्यारे प्यारे संध मारे बदलेना अपना ये आलम कभी, जीवन में बिछडेंगे ना हम कभी यों भी जाओंगे आखर कहां, ओ के हमारे यादों की बारात निकली है आज दिल के द्वारे, दिल के द्वारे सपनों की शहनाई बीते दिनों को खुकारे, दिल के द्वारे यादों की बारात निकली है आज दिल के द्वारे यादों की बारात निकली है यादों की बारात निकली है आज दिल के द्वारे